हेलो स्टूडेंट्स, आज अपन एक और लेक्चर करेंगे अविष्टि अपवर्जन सिद्धांत का, और उसमें एक क्वेश्चन बच रहा है अपना, और वो क्या है, जैसे एक से 250 के मध्य उन पूर्णांकों की संख्या ज्ञात करो जो दो, तीन, पाँच तथा सात में से किसी भी पूर्णांक से विभाजित होते हैं। ठीक है, क्वेश्चन बड़ा लंबा है, आधा घंटा कम से कम लगता है इसको जब भी करोगे आप, तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा इसको लिख लिया है पहले से। ठीक है, क्या है क्वेश्चन कि कोई भी इंटीजर्स दिए हैं अपने को वन से लेके कहाँ तक, टू फिफ्टी तक, और वो जो इंटीजर्स हैं उनमें दो से डिविजिबल हैं, तीन से डिविजिबल हैं, या फाइव से डिविजिबल हैं, या सेवन से डिविजिबल हैं, उन सब नंबरों को अपने को क्या ज्ञात करना है, ज्ञात करना है उसमें। ठीक है, जो वन से लेके टू फिफ्टी तक के जितने भी इंटीजर्स हैं वो नंबर ज्ञात करने हैं जो या तो दो से डिविजिबल हों, या तीन से डिविजिबल हों, या फाइव से डिविजिबल हों, या सेवन से डिविजिबल हों। तो निश्चित रूप से जब इस तरह की चीज़ आती है अपने, तो वो या तो दो से या तीन से या पाँच से तथा सात से किसी भी पूर्णांक से विभाजित होते हैं, तो अपने को क्या करना पड़ेगा, चार समुच्चयों का अविष्टि अपवर्जन सिद्धांत लगाना पड़ेगा यहाँ पर। ठीक है, तो अपन ने तीन समुच्चयों का अविष्टि अपवर्जन सिद्धांत सीखा था, उसमें क्या था, A union B union C का मान क्या होता है, A plus B plus C minus A intersection B minus A intersection C minus B intersection C plus A intersection B intersection C. तो इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्म्स है सेवन आई। तो सबसे पहले तो इसमें ये ध्यान रखो, जैसे A one union A two union A three union A four अपन निकालेंगे तो इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितनी आ रही है अपने पास, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, तो पंद्रह टर्म्स इसमें आ रही हैं अपने। ठीक है, तो निश्चित रूप से आसान काम नहीं हुआ ये पंद्रह टर्म्स को कैलकुलेट करना, लेकिन क्वेश्चन आता है एग्जाम में, थोड़ा सा ये ध्यान रखना आप लोग। ठीक है, तो पंद्रह टर्म्स में से भी अब अपन ये देखें कि प्लस की कितनी है और माइनस की कितनी है, तो कह रहा है जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, आठ टर्म्स तो प्लस की हैं और सात टर्म्स जो हैं इसमें माइनस की हैं। अब ये कैसे कैलकुलेट करनी है अपने को, ये आना चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले जैसे अपन ने A union B union C निकाला था, तो आपने वहाँ देखा होगा कि अपन क्या करते थे, A plus B plus C, इन सब की कार्डिनलिटी ऐड कर लेते थे, फिर अपन ए का इंटरसेक्शन बी से लेते थे, फिर ए का इंटरसेक्शन सी से लेते थे। तो याद भी करना है अपने को, समझना भी है। और फिर अपन बी का ए से लेंगे तो आ गया, बी का आप किससे लोगे, आप सी से, तो बी का सी से, और फिर लास्ट में तीनों के इंटरसेक्शन को अपन ऐड कर देते थे। ठीक है, तो इसी तरीके का प्रोसेस इसने किया है यहाँ पर। ठीक है, तो पहले मैं ये फार्मूला रटाना सिखा रहा हूँ तुम्हें कि A one, A two, A three और ए फोर की कार्डिनलिटी तो जोड़ दो आप, A one plus A two plus A three plus A four, कोई दिक्कत नहीं है साहब।
अब आप क्या करोगे, ए वन का इंटरसेक्शन ए टू से लोगे, सब्ट्रैक्ट कर देना, फिर ए वन का इंटरसेक्शन ए थ्री से लोगे, सब्ट्रैक्ट कर देना, फिर ए वन का इंटरसेक्शन ए फोर से लोगे, सब्ट्रैक्ट कर दिया अपन ने इसको, कोई दिक्कत नहीं है, इनमें तीन टर्म्स बन जाएंगे अपने पास, ठीक है। फिर आप ए टू का लेंगे तो ए टू का ए वन से मौजूद है, देखो यहाँ, तो वो नहीं लिखा जाएगा। अब ए टू का ए थ्री से लेंगे तो ए टू का ए थ्री से आ गया, ए टू का फिर ए फोर से लेंगे तो ये भी आ गया अपने पास, ठीक है। ए टू का किससे आ गया, ए फोर से आ गया। इसी तरीके से अब ए थ्री का ए वन से लेंगे, वो मौजूद है, ए थ्री का ए टू से लेंगे, वो मौजूद है, तो ए थ्री का किससे लेंगे, खाली ए फोर से, तो ये चीज़ आ गई अपने पास, ठीक है। अब फिर तीन तीन का सेट बनाओ, ए वन, ए टू और ए थ्री। अब की बार लेकिन ये ऐड होंगे तो ए वन, ए टू और ए थ्री का इंटरसेक्शन ऐड होगा, फिर ए वन, ए टू और ए फोर का इंटरसेक्शन ऐड होगा, फिर ए वन, ए थ्री और ए फोर का इंटरसेक्शन ऐड होगा, और फिर ए टू का इसी तरीके से कॉम्बिनेशन बनाएंगे तो सिर्फ एक ही कॉम्बिनेशन बनेगा, ए टू, ए थ्री और ए फोर का। और लास्ट में चारों के इंटरसेक्शन को अपन क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कहीं गलती भी हो तो फार्मूले में नहीं हो कम से कम तुमसे, ये ध्यान रखना। फार्मूले में गलती हुई तो भाई फिर तो उसका कोई इलाज नहीं है। तो मैंने पहले ही बताया टोटल टर्म्स पंद्रह, उनमें से आठ प्लस की और सात माइनस की। इंडिपेंडेंट कार्डिनलिटी जोड़ दो, फिर दो दो के पेयर में इंटरसेक्शन बनाओ, फिर तीन तीन के पेयर में इंटरसेक्शन बनाओ एडिंग करके, और फिर लास्ट में चार के पेयर में इंटरसेक्शन बनाने हैं अपने को, ठीक है। तो ये जो चीज़ है, ये फार्मूला तो अपने को किताब में अपने एक सॉल्व क्वेश्चन है उसमें पूरा लिखा हुआ है, मैंने अनसॉल्व क्वेश्चन लिया जान के इसलिए आपसे लिए, तो वहाँ आप पूरी तरह से देख लेंगे। अब इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं वो देखो आप, ठीक है। तो वो ये कहता है कि एक से लेके 250 के मध्य उन पूर्णांकों की संख्या ज्ञात करो जो या तो दो से या तीन से या पाँच से या सात से में से किसी से भी विभाजित होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अपन वो सेट बनाएंगे, A one is equal to एक से 250 के मध्य, ए वन बराबर एक सेट बनाया अपन ने, एक से 250 के मध्य पूर्णांकों का समुच्चय, एक से 250 के मध्य पूर्णांकों का समुच्चय जो दो से विभाजित हो, ठीक है। क्या है इसका मतलब, एक से लेकर 250 तक की संख्या लिख दी और उन संख्याओं में वो संख्याएं ज्ञात करनी है जो दो से विभाजित हो और उनका समुच्चय बना लिया अपन ने ए वन, उनका सेट क्या बना लिया अपन ने ए वन। इसी तरह से ए टू, ए टू में क्या लिखेंगे, एक से 250 के मध्य पूर्णांकों का समुच्चय जो तीन से विभाजित हो, जो तीन से विभाजित हो, ठीक है, आप लिख लेना ये चीज़ जो मैंने लिखी है ऊपर की। फिर ए थ्री ऐसे ही लिखेंगे अपन, एक से 250 के मध्य पूर्णांकों का समुच्चय जो कितने विभाजित हो पाँच से, पाँच से डिविजिबल हो, ठीक है। ये इंग्लिश मीडियम वाले बहुत परेशान हो रहे हैं, बेटा तुम्हारे को टर्म्स ज़रूर बोल देंगे, लेकिन बाकी सब्जेक्टों में तो बिल्कुल इलाज नहीं है तुम्हारा कोई, वहाँ तो सारा हिंदी मीडियम का कॉलेज है ये, तो उसी के अकॉर्डिंग चलता है, तो आप जितना समझ में आए उतना समझो, आप कहीं डालो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो एक से 250 के मध्य पूर्णांकों का समुच्चय फिर आप किससे लिखोगे, जो सात से विभाजित हो, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स 600 में से साढ़े पाँच सौ से ऊपर जो होते हैं हिंदी मीडियम के हैं, तो उन्हीं को ध्यान में रख के हमारे को पढ़ाना पड़ता है बेटा। और हम भी इंग्लिश मीडियम के थे, अब सब हम हिंदी मीडियम के हो गए इस देश में 25 साल की नौकरी करके, ठीक है। तो वो आपको थोड़ा थोड़ा सा सीखना पड़ेगा हिंदी भी, इस देश में हिंदी आनी बहुत ज़रूरी है और हिंदी वालों को अंग्रेजी भी आनी बहुत ज़रूरी है, तो मिक्सचर दोनों सीखो आप, ठीक है। तो अपन ने क्या बना लिया, एक ऐसा सेट ए वन बना लिया। वो सेट ए वन की क्या खासियत है कि एक से 250 के मध्य जितने भी पूर्णांक हैं जिनमें दो का विभाग भाग लगता है उनको अपन ने ज्ञात कर लिया, ठीक है। फिर ए टू, फिर ए थ्री, फिर ए फोर, ठीक है। उनके नाम दिए हैं अभी अपन ने। अब देखो ये कैसे ज्ञात करेंगे अपन, तो इसका एक तरीका है पूरा। और ये जितनी भी टर्म्स लिखी थी मैंने पंद्रह, तो इन सब पंद्रह टर्म्स का अभी अपने को इनके अंदर भरना है। तो किस तरीके से वो भरते हैं वो आपको आना चाहिए, ठीक है। तो मैंने पहले ही बताया क्वेश्चन लंबा है। तो ए वन बराबर हुआ अपने पास कार्डिनलिटी ऑफ ए वन जो आएगी वो क्या आएगी, देखो आप ये क्या बनाओगे, ब्रैकेट बनाओगे इस तरीके का, और उसमें 250 में दो का भाग लगा दोगे। टोटल नंबर कितने हैं, 250, और उसमें सीधे ए वन का मतलब क्या है, दो से भाग लगाना है अपने को, तो 250 में दो का भाग लगाएंगे तो क्या आ रहा है अपने पास 125, ठीक है। ये ब्रैकेट अपने ने जान के लिया है, इसका मतलब मैं बताऊंगा आपको। अब इस 125 में सबसे बड़ा जो पूर्णांक है, इंटीजर है, वो 125 ही है, तो इसका आंसर 125 आ जाएगा, ठीक है। फिर वो कहता है ए टू, ए टू की कार्डिनलिटी निकालनी है। इसका मतलब क्या है कि अब की बार 250 में 3 का भाग लग रहा है, ठीक है। और ये भाग लगकर ये संख्या आ रही है जैसे 83.33। अब इस पर जो इस ब्रैकेट का क्या मतलब है, क्लोज ब्रैकेट का यहाँ पर, कि इसका जो मैक्सिमम पूर्णांक है, इंटीजर है, वो कितना है, 83 है। तो उस 83 को अब आप लिख दोगे, डेसिमल वाली चीज़ को आप नहीं छेड़ोगे, बस आपको 83 ही यहाँ लिखना है, ये ध्यान रखना, ठीक है। अगर 83.93 होता तो भी आप 83 ही लिखोगे, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। फिर इसी तरह से आप ए थ्री, ए थ्री का मतलब क्या है, 250 में कितने का भाग लग रहा है? पाँच का, और पाँच का भाग लगकर इसका मान आ गया अपने पास फिफ्टी, और ये इसको आप डायरेक्टली फिफ्टी लिख दो, ठीक है। फिर ए फोर, ए फोर कितना है, ए फोर की कार्डिनलिटी कैसे आएगी, टू फिफ्टी बाई सेवन, और इसका मान जो आ रहा है वो कितना आ रहा है बेटा, thirty five point five five, और इसको भी अपन कैसे लिखेंगे, थर्टी फाइव, ठीक है। तो ए वन की कार्डिनलिटी आ गई, ए टू की कार्डिनलिटी आ गई, ए थ्री की कार्डिनलिटी आ गई, ए फोर की कार्डिनलिटी आ गई आपके पास, ठीक है। अब वो ये कहता है आपको A one intersection A two की कार्डिनलिटी निकालनी है। भाई फार्मूला क्या है, A one union A two union A three union A four. इसका मतलब क्या है कि ए वन मतलब दो से विभाजित, ए टू मतलब तीन से, और ए थ्री मतलब पाँच से, और ए फोर मतलब सात से। तो A one union A two union A three union A four का मतलब क्या है, जो या तो दो से या तीन से या पाँच से या सात से विभाजित होते हैं। तो वो फार्मूला अपने को कैलकुलेट करना है पूरा। अब उस फार्मूले की जो चार टर्म तो अपन ने निकाल ली, चार के बाद जैसी दूसरी टर्म कौन सी आएगी, A one intersection A two, ठीक है, इसकी कार्डिनलिटी आपको निकालनी है। तो इसको जब अपन निकालेंगे तो इसके लिए क्या लिखेंगे, एक से 250 के मध्य, एक से 250 के मध्य पूर्णांक या इंटीजर्स पूर्णांक जो दो तथा, इंटरसेक्शन का मीनिंग होता है एंड, ठीक है, एक से 250 के मध्य पूर्णांक जो दो तथा तीन से विभाजित होते हैं, विभाजित होते हैं, ठीक है। और इनको कैसे निकालेंगे बेटा अपन उस केस में कि 250 में अब आप दो और तीन का एलसीएम लिख दो, वो कितना आएगा छः। तो आप एलसीएम ले या इन दोनों का प्रोडक्ट कर दो, दो इंटू तीन, तो ये आ जाएगा छः, और इसका मान निकाल दो आप, और ये मान आ रहा है जैसे 41.6 और इसका आंसर आ रहा है 41, ठीक है। फिर अब आप A one intersection A three निकालोगे, वो कैसे निकालोगे, एक से 250, ये तो लिखना ही लिखना है, मैं एक बार और लिख दे रहा हूँ फिर नहीं लिखूंगा। मध्य पूर्णांक जो किससे, दो तथा पाँच से विभाज्य हो, डिविजिबल हो, ठीक है। दो तथा पाँच से विभाज्य हो, इसका मतलब 250 में अब आप भाग लगाओगे किसका, दो गुणा दस का, दो गुणा पाँच का, सॉरी, है ना, तो वो है दस का भाग लगाओगे और ये आ रहा है अपने पास आंसर सीधे ही कितना आ रहा है इसका, पच्चीस, तो वो पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। अब इसी प्रकार से आप A one intersection A four निकालोगे, अब मैं लिख नहीं रहा हूँ, आप चाहो तो लिख लेना। तो A one intersection A four क्या होगा, दो सौ पचास अपॉन दो गुणा सात, बचा है ए फोर का मतलब सेवन है, तो टू इंटू सेवन, और इसका जो मान आया वो कितना आया बेटा, सेवनटीन पॉइंट एट फाइव यानी सेवनटीन, ठीक है। अब अपने पास क्या क्या आ गया, A one intersection A two आ गया, A one intersection A three आ गया, A one intersection A four आ गया, ठीक है। अब इसके बाद अब अपन क्या करेंगे बेटा कि A two intersection A three निकालो। इसका जो मान आ रहा है वो क्या आ रहा है, ए टू का मतलब क्या है, पाँच से विभाजित, और ए थ्री का मतलब क्या है, सात से विभाजित। तो आप क्या लिखोगे, दो सौ, आपको एक बार मैं लिख के बता देता हूँ, एक तथ्य एक से एक से दो सौ पचास के मध्य, एक से दो सौ पचास के मध्य पूर्णांकों की संख्या, पूर्णांकों की संख्या जो पाँच तथा सॉरी तीन, तीन है ना ये, तीन तथा ए टू का मतलब तीन और ए थ्री का मतलब पाँच, जो तीन तथा पाँच से विभाज्य हो, जो तीन तथा पाँच से विभाज्य हो। और A two intersection A three का मान अब आ जाएगा अपने पास 250 में भाग लगाओगे तीन गुणा पाँच का, और इससे जो मान आएगा वो क्या आ रहा है बेटा, पंद्रह, और ये सोलह पॉइंट छः, और इसका मैक्सिमम पूर्णांक कितना आ रहा है अपने पास, सोलह। ऐसे ही अब आप A two intersection A four निकालोगे, वो कितना आएगा, two fifty by A two का मतलब थ्री, ए फोर का मतलब सेवन, और इसका मान आ रहा है अपने पास इलेवन, ठीक है। अब ये मान अब आपने निकाल लिए, तो इसके बाद A three intersection A four निकालो आप, क्योंकि सारी टर्म्स आपको कैलकुलेट करनी है, करना आपको ही पड़ेगा, मैंने तो लिख दिया है। अब ए थ्री का मतलब कितना है, दो तीन पाँच, पाँच और ये सात, तो पाँच गुणा सात, और इसका मान आया दो सौ पचास बाई पैंतीस, और इसको लिख सकते हैं हम अपन क्या, दो सौ पचास बाई पैंतीस को सेवन, ठीक है। अब इसके बाद ये जो टर्म्स हैं A two, A three, A two, A four, ये सारी टर्म्स लगभग ख़त्म हो गई अपने पास, और अब अपने पास बची है A one intersection A two intersection A three, तीन तीन के पेयर वाली टर्म्स, ठीक है। तो उनको कैसे लेंगे, उसके लिए लिखो आप एक से 250 के मध्य पूर्णांकों की संख्या, पूर्णांकों की संख्या जो दो, तीन तथा पाँच से विभाज्य हों, विभाज्य हों।
ठीक है, तो दो तीन पाँच तथा सात से विभाज्य हो, इसका मतलब ये इंटरसेक्शन को आप क्या कैलकुलेट करोगे यहाँ, दो गुणा तीन गुणा पाँच, और किसमें भाग लगा दोगे किसका, दो गुणा तीन गुणा पाँच का, और ये भाग लग के ये चीज़ आएगी क्या, ये अपने पास आ रहा है बेटा एट पॉइंट थ्री थ्री और इसका मान आ जाएगा एट। ठीक है, तो बोर तो हो जाओगे लेकिन करना है काम, एक बार सीखना है, इसीलिए अलग से लेक्चर लिया है मैंने बिल्कुल। A one intersection A two intersection A four का मान क्या होगा, दो सौ पचास दो गुणा तीन गुणा सात, और इसका मान निकाल लो अब आप, और ये मान आ रहा है अपने पास पाँच पॉइंट नौ यानी पाँच। कई बार हम होम असाइनमेंट में भी दे देते हैं। इसी प्रकार अब आप ए वन इंटरसेक्शन क्या निकालोगे, A one A two A three निकाल लिया, A one A two A four निकाल लिया अपन ने, और बचे हुए मान निकाल लो आप A two A one A two A three A one A two A four, A one intersection A three intersection A four, ये बचेगा एक। ठीक है, तो ए वन का मतलब कितना है दो, ए थ्री का मतलब कितना है पाँच, और ए फोर का मतलब कितना है सात। तो इसका आप गुणा करके लिखोगे और फिर इसका मान आ रहा है अपने पास, ये आएगा बेटा तीन पॉइंट पाँच यानी तीन। और तुम भी देख लेना भाई, भूल चूक लेन देन है, ये सारी की सारी पहले बता दी मैंने। अगर कोई दिक्कत आ रही हो तो तुम कैलकुलेटर होगा तुम्हारे सामने, मैंने मान निकालना मकसद था। और A two intersection A three intersection A four का जो मीनिंग है वो आएगा क्या, दो सौ पचास में अब आप भाग लगाओगे तीन गुणा पाँच गुणा सात का, और ये आंसर आ रहा है तीन गुणा पाँच गुणा सात यानी पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, और दो सौ पचास में एक सौ पाँच का भाग लगा के अपने पास मैक्सिमम पूर्णांक कितना आया बेटा दो पॉइंट तीन, और वो आ रहा है आंसर दो। ठीक है, फिर इसी प्रकार से अब आप किसका मान निकालोगे, A one intersection A two intersection A three intersection A four का, और ये जो मान आ रहा है वो कितना आ रहा है दो सौ पचास में दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा सात, ये हो रहा है बेटा दो सौ पचास अपॉन दो सौ दस, और ये आ रहा है वन पॉइंट समथिंग। ठीक है, इसको आप लिखोगे खाली वन। ठीक है, अब अविष्टि अपवर्जन सिद्धांत से अब आप लिख देना लास्ट में, ये सब मान लिख दिए, उसके बाद आप लिखोगे अविष्टि अपवर्जन सिद्धांत से चार समुच्चयों के अविष्टि अपवर्जन सिद्धांत से हम जानते हैं, चार समुच्चयों के अविष्टि अपवर्जन सिद्धांत से हम जानते हैं कि, हम जानते हैं कि, क्या जानते हैं बेटा? कि A one union A two union A three union A four is equal to क्या होता है? A one plus A two plus A three plus A four. इसमें कोई दिक्कत नहीं आई हमें, ठीक है? फटाफट लिख गए। फिर ए वन का इंटरसेक्शन ए टू से, फिर ए वन का इंटरसेक्शन ए थ्री से, फिर ए वन का इंटरसेक्शन ए फोर से, ठीक है? फिर क्या किया अपन ने? ए टू का इंटरसेक्शन लेंगे आप ए थ्री से, फिर ए टू का इंटरसेक्शन लेंगे अपन ए फोर से, और फिर ए थ्री का इंटरसेक्शन लेंगे ए फोर से, ठीक है? तो ये सारी टर्म्स लिख दी। फिर आपस में सारी चीज़ लिखेंगे अपन, A one A two A three plus A one A two A three plus, फिर कौन सा टर्म लिखेंगे? A one A two A four, A one A two A four, दो बार फार्मूला का फार्मूला हो गया A one A three A four, और फिर माइनस कर देंगे अपन प्लस करके A two A three A four. ये भी एक खतरनाक टर्म है इसमें, इसको ध्यान रखना स्पेशली इस वाले टर्म को, ठीक है। और लास्ट में अपन, क्योंकि ये जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ तो मैं आठ प्लस के और दो माइनस सात माइनस के टोटल टर्म्स कितनी है, पंद्रह। तो ये एक अंतर है हम लोग जो पढ़ाते हैं थोड़ा सा, भाई बच्चा पढ़ेगा तो सही और ये बोरियत वाला काम भी करेगा, लेकिन उसको आना तो चाहिए। अब इन सब में मान रख दो और ये मान रखने के बाद आएगा आंसर इसका 193, ठीक है। तो एक तथा एक से लेके 250 तक के मध्य जितने भी पूर्णांक हैं उन वो दो या तीन या पाँच या सात से विभाजित होते हैं, वो टोटल नंबर ऑफ पूर्णांक कितने हैं, 193 हैं। ये इसका आंसर अपने को लिखना है, ठीक है। इसी क्वेश्चन को वो ऐसे भी लिख सकता था कि दो तीन पाँच तथा सात से विभाजित नहीं होते, ठीक है। यहाँ ध्यान देना, मैंने क्वेश्चन थोड़ा घुमा दिया, ठीक है। एक से लेके 250 तक के पूर्णांक हैं और वो पूर्णांक ज्ञात करने हैं जो ना तो दो से, ना तीन से, ना पाँच से, ना सात से विभाजित होते हैं। तो उस केस में अपन क्या निकालते हैं बेटा, A one dash union A two dash union A three dash union A four dash, ठीक है। और इसका जो मान आएगा वो क्या आएगा अपने पास, जो 250 है टोटल पूर्णांक, उसमें से क्या घटा दोगे आप, A one union A two union A three union A four. ध्यान रखना टोटल नंबर ऑफ पूर्णांक में से वो क्या घटा दोगे आप, जो या तो दो से या तीन से या पाँच से या सात से विभाजित होते हैं। तो क्वेश्चन अपने सॉल्व दिया हुआ है बुक में, एक से लेके एक हज़ार तक के पूर्णांक हैं और वो भी इस तरीके का ही है उसमें, जो ना तो दो से ना तीन से ना पाँच से ना सात से विभाजित होते हैं। तो आप उसमें क्या निकालोगे, जो ना तो पहले आप लिख देना ए वन बराबर दो से विभाजित होने वाला, और ए वन डैश का मतलब क्या है, जो दो से विभाजित ना हो। ए टू डैश का मतलब क्या है, जो तीन से विभाजित ना हो। ए थ्री डैश का मतलब क्या है, जो पाँच से विभाजित ना हो। और ए फोर डैश का मतलब क्या है, जो सात से विभाजित ना हो। तो ये मैंने एक्स्ट्रा पार्ट लिया है क्वेश्चन का। क्वेश्चन ओरिजिनल क्या है, जो या तो दो से या तीन से या पाँच से या सात से विभाजित होते हैं। अपने को क्या करना है, अब दूसरा घुमा दिया, जो ना तो दो से ना तीन से ना पाँच से ना सात से विभाजित नहीं होती, तो उस केस में आप क्या निकालोगे, A one dash union A two dash union A three dash union A four dash, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन अपने को करने हैं। तो ये एक लंबा क्वेश्चन था बेटा, जो टाइम लेता, तो इसलिए मैंने एक पूरा क्वेश्चन आपको आज लिया है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूरा लेक्चर देखा करो आप, ठीक है।